नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त जय कुमार, जो आपके अपने चैनल Know Your Stocks में आपका स्वागत करता है। फ्रेंड्स, अभी हम बात करने जा रहे हैं bharatheavyelectricalslimited के बारे में, जिसे हम लोग भेल के नाम से भी जानते हैं। फ्रेंड्स, इस कंपनी के द्वारा दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट को प्रेजेंट कर दिया गया है, तो चलिए देखते हैं इसके रिजल्ट में किस तरह के डेटा को प्रेजेंट किया है। फ्रेंड्स, इस कंपनी के द्वारा यहाँ पे जो फिगर प्रेजेंट किए गए हैं ये इन करोड़ में प्रेजेंट किए गए हैं, तो आप इसे इन करोड़ में ही कंसीडर करेंगे। फ्रेंड्स, भारत हेवी इलेक्ट्रिक्स ने जो अपना टोटल इनकम पोस्ट किया है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से और अदर इनकम से, वो 5,353 करोड़ 94 लाख का, जबकि पिछले क्वार्टर में इनका जो टोटल इनकम था वो 5,418 करोड़ 74 लाख का, जबकि पिछले दिसंबर क्वार्टर में भेल ने जो अपना टोटल इनकम पोस्ट किया था वो 5,219 करोड़ 89 लाख का। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप कंपेरिजन करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो यहाँ पे गिरावट कंपनी ने अपने टोटल इनकम में दर्ज किया है। वहीं अगर ईयरली वाइज कंपेरिजन करेंगे तो यहाँ पे भेल ने अपना टोटल इनकम इंप्रूवमेंट में दर्शाई है। इसके अलावा अगर इसके एक्सपेंसेस की बात करेंगे तो इस कंपनी के द्वारा जो टोटल एक्सपेंस इस क्वार्टर में किया गया है वो 5,320 करोड़ 84 लाख का, जबकि पिछले क्वार्टर में, में इनका टोटल एक्सपेंस था वो 5,628 करोड़ 34 लाख का, जबकि पिछले ईयर दिसंबर क्वार्टर में भेल ने जो अपना टोटल एक्सपेंस पोस्ट किया था वो 5,206 करोड़ 79 लाख का। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखेंगे तो इनका जो एक्सपेंस है वो डिक्रीज किया है, और अगर ईयरली वाइज देखेंगे तो इनका एक्सपेंस यहाँ पे इंक्रीज किया है। तो चलिए देखते हैं कि भेल ने किस तरह के नेट प्रॉफिट को प्रेजेंट किया है। तो फ्रेंड्स, इस क्वार्टर में भेल को जो नेट प्रॉफिट हुई है, it mean शुद्ध लाभ हुआ है, वो बहुत ही शानदार देखने को मिल रहे हैं। और इस क्वार्टर में इस कंपनी ने 42 करोड़ 28 लाख का शुद्ध लाभ, it means net profit present किया है। इसके अलावा पिछले क्वार्टर में इनको जो शुद्ध लाभ हुआ था वो सिर्फ और सिर्फ 12 करोड़ 10 लाख का था, जबकि पिछले ईयर दिसंबर क्वार्टर में भेल ने जो अपना नेट प्रॉफिट it mean शुद्ध लाभ पोस्ट किया था वो 27 करोड़ 2 लाख का किया था। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे इस कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी बेहतर इस क्वार्टर में देखने को मिला है, और इनका जो शुद्ध लाभ है वो उछलते हुए क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर दिख रही है। और इसी का परिणाम है कि इनका जो ईपीएस है, it means earning per share है, वो भी शानदार उछलते हुए यहाँ दिखेगी। आप यहाँ देख सकते हैं कि 12 पैसे का इनका अर्निंग पर शेयर अब हो चुका है, जबकि पिछले क्वार्टर में सिर्फ और सिर्फ 3 पैसे का था, जबकि पिछले ईयर दिसंबर क्वार्टर में सिर्फ और सिर्फ 8 पैसे का था। तो फ्रेंड्स, भेल के द्वारा इस बार बहुत ही शानदार रिजल्ट प्रेजेंट किया गया है। इसके परिणाम इसके शेयर प्राइस पे भी देखने को जल्द ही मिलेंगे। फ्रेंड्स, इनका जो रिजल्ट प्रेजेंट किया गया है, अगर ये रिजल्ट मार्केट आवर में प्रेजेंट होता तो डेफिनेटली इसका जो शेयर प्राइस है वो आपको अपर की तरफ मूव करते हुए अवश्य दिखती, लेकिन इनका जो रिजल्ट प्रेजेंट किया गया है वो मार्केट क्लोज होने के बाद। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो।